तो बच्चो ये काफी अच्छा कोश्चन है 30 कोश्चन ये कहा रहा है बच्चो तो amount of compound interest which is certain sum of money is इतना रूपीज for one year and compound interest of इतना in second year calculate the rate of interest बच्चो अगर second year के compound interest से मैं first year के compound interest को minus कर दू न तो वो क्या हो जाता है second year के compound interest से second year के compound interest से बच्चो अगर मैं ऐसा कर दोंगा तो मेरा rate आने वाला है ठीक है काफी easy हो जाएगा और यह जो होगा जो मेरा simple interest है सबसे पहले जो आ जाएगा मेरा यही मेरा क्या होगा principle हो जाएगा देखो मैं इसको solve कर लेता हूं काफी easy question है तो जो जाएगा 1375 second year का minus 1250 equals to बच्चो देख को अगर मैंना minus किया तो यह किसके बराबार आगा simple interest के बराबार तो simple interest equals to PRT upon 100 PRT upon 100 तो बच्चो अगर मैं इसको minus करता हूं तो यह अच्छा आ जाएगा 125 equals to principle कितना है बच्चो मेरे पे 1250 यह बाला first year का principle आजाएगा rate मेरे को नहीं पता time कितना है बच्चो time है मेरा one year upon 100 एक 0 से 10 cancel आउट ही पूरा इससे कड़ जाएगा यह दर चल जाएगा तो बच्चो rate किता है बच्चो 10% और यह काफी अच्छा question है बच्चो टीचर्स देते हैं यह काफी important question भी है 30th right तो अब हम करेंगे 31st